नमस्कार, मुकाबला देख रहे हैं आप, बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। गुजरात चुनाव में केजरीवाल पर इमेज को लेकर सबसे बड़ा हमला हो गया है। दिल्ली चुनाव में केजरीवाल ने खुद को एक हनुमान भक्त, सॉफ्ट हिंदू की तरह प्रोजेक्ट किया था। वो मोदी के समानांतर अपनी इसी इमेज के कटआउट लगवाना चाहते हैं, लेकिन आज उनके हिंदू विरोधी होने वाले पोस्टर से चार बड़े शहर पटे पड़े हैं। अहमदाबाद, सूरत, वडोदरा और राजकोट में सड़क, गली, चौराहों पर अरविंद केजरीवाल का जालीदार टोपी वाला फोटो लगाकर उनके सॉफ्ट हिंदुत्व पर हार्ड अटैक कर दिया गया है। अलग अलग शहरों में पोस्टर में जो लिखा है वो और ज्यादा अटैकिंग नजर आता है। अगर आप इसके कंटेंट को देखेंगे, अहमदाबाद और राजकोट के पोस्टर्स में लिखा है, मैं हिंदू धर्म को पागलपन मानता हूं, ये हैं आम आदमी पार्टी के शब्द और संस्कार। वडोदरा में लिखा है, मैं किसी भी हिंदू देवी देवता की पूजा नहीं करूंगा। सूरत में पोस्टर्स में लिखा है, मैं ब्रह्मा विष्णु महेश राम कृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा। दरअसल दिल्ली सरकार के मंत्री rajendra pal gautam का वीडियो गुजरात तक केजरीवाल का पीछा नहीं छोड़ रहा। गौतम का एक वीडियो कल से वायरल है, जिसमें वो बौद्ध धर्म के एक कार्यक्रम में हजारों लोगों को हिंदू देवी देवताओं को न मानने की शपथ दिलवा रहे हैं। बीजेपी ने इस वीडियो के बहाने केजरीवाल को जकड़ लिया है। वैसे तो केजरीवाल जब भी गुजरात दौरे पर जाते हैं कोई ना कोई विवाद सामने आ ही जाता है, लेकिन इस बार मामला सीधे आस्था से जुड़ गया है। केजरीवाल ने अब तक अपने मंत्री पर कोई कार्रवाई नहीं की है, ना ही कोई जवाब आया है। इसमें जितनी देरी हो रही है उतनी ही स्पीड से यह विवाद बढ़ रहा है। आपको वो क्लिप भी दिखाते हैं जिसमें केजरीवाल के मंत्री हिंदू देवी देवताओं को न मानने की कसम खा रहे हैं और खिलवा भी रहे हैं।
ब्रह्मा विष्णु और महेश को
ब्रह्मा विष्णु महेश को
कभी ईश्वर नहीं मानूंगा,
कभी ईश्वर नहीं मानूंगा
और ना ही उनकी पूजा करूंगा,
और ना ही उनकी पूजा करूंगा।
मैं राम और कृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा,
राम और कृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा
और ना ही उनकी कभी पूजा करूंगा,
और ना ही कभी उनकी पूजा करूंगा।
मैं गौरी गणपति आदि हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवताओं को नहीं मानूंगा, और ना ही उनकी पूजा करूंगा,
गौरी गणपति हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवताओं को नहीं मानूंगा और ना ही उनकी पूजा करूंगा।
ईश्वर ने अवतार लिया,
ईश्वर ने अवतार लिया,
इस पर मेरा विश्वास नहीं है,
इस पर मेरा विश्वास नहीं है।
केजरीवाल के मंत्री का वीडियो सामने आने के बाद बीजेपी ने केजरीवाल पर हमला बोल दिया। बीजेपी ने साफ साफ कहा कि केजरीवाल को इसके लिए देश से माफी मांगनी चाहिए। बावजूद इसके केजरीवाल के मंत्री राजेंद्र गौतम अभी भी कह रहे हैं कि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है।
और आपको पूरे भारत से कान पकड़कर माफी मांगनी चाहिए।
और यदि आप ऐसा नहीं करते, बड़ी जिम्मेदारी से कह सकता हूं, हिंदू समाज बहुत सहिष्णु है, लेकिन अपने इष्ट, अपने ईश्वर और भगवान का अपमान कतई सहन नहीं करेगा। और अगर आपने माफी नहीं मांगी और अगर आपने ऐसे मंत्री को बर्खास्त नहीं किया तो एक ही निष्कर्ष है, शब्द मंत्री के हो सकते हैं, लेकिन ये जहरीली सोच और निर्देश अरविंद केजरीवाल का है।
मैं अपने बचपन से बौद्ध धर्म में, में मेरी आस्था है और बचपन से इस प्रोग्राम में जाता रहता हूँ, हर साल जाता हूँ।
अभी आप किस पद के उससे गए थे वहाँ?
मैं तो मिशन जय भीम का संरक्षक के नाते गया था और भारतीय बौद्ध महासभा का एक कार्यकर्ता के नाते गया था। किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाई जा रही, किसी का अपमान नहीं किया जा रहा।
इस मुद्दे पर बहस करने के लिए हमारे साथ मेहमानों का बड़ा पैनल जुड़ रहा है। नलिन कोहली हमारे साथ जुड़ गए हैं, प्रवक्ता हैं बीजेपी का, आपका बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर इरसान त्रिवेदी हमारे साथ जुड़ गए हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। वारिस पठान प्रवक्ता एआईएमआईएम का हम इंतजार कर रहे हैं और मुफ्ती वजाहत कासमी का भी हम इंतजार कर रहे हैं, राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के कार्यकर्ता हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे। डॉक्टर इरसान त्रिवेदी, मैं आपसे शुरुआत कर रहा हूं डिबेट की। तो क्या इस तस्वीर के सामने आने के बाद, और अभी तक आम आदमी पार्टी ने कोई स्टैंड क्लियर नहीं किया है, तो यह क्यों ना कहा जाए कि ना हिंदू ना मुसलमान, आम आदमी पार्टी का, केजरीवाल का सिर्फ वोट ही ईमान है?
देखिए, सबसे पहले तो जिस प्रकार का माहौल बना है, कोई भी चुनाव के वक्त भारतीय जनता पार्टी इस तरीके की राजनीति करती आई है। हिंदू और मुस्लिम किस तरीके से चुनाव में आ जाते हैं वो हम सभी जानते हैं।
जी।
कोई माहौल मान लीजिए कि जिस प्रकार से दिल्ली में यह सभा हुई, उसी प्रकार से नागपुर में भी यह सभा चल रही थी। नागपुर के अंदर भी देवेंद्र फडणवीस और, और कहीं भी बीजेपी के कार्यकर्ता भी वहां पे मौजूद थे। वो कोई चीजों का वीडियो कोई दिखा नहीं रहा, सिर्फ और सिर्फ किसी भी एक पर्टिकुलर पार्टी को टारगेट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे पूरी बौखलाहट है। जिस तरीके से माहौल देखिए, कोई भी राजनीति में अब तक क्या होता था, गुजरात की राजनीति में बीजेपी और कांग्रेस दो परंपरागत पार्टियां थी। हमने अभी देखा कि सत्रह एमएलए जो हैं वो सत्रह से अठारह एमएलए वो कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में आ गए। अब जिस तरीके से बीजेपी की राजनीति में बीजेपी और कांग्रेस जैसा कुछ रहा ही नहीं है, सभी एक ही पॉलिटिकल पार्टी के चट्टे बट्टे बन गए।
हम्म।
ऐसे में कोई सही में कोई विरोध प्रदर्शन हुआ है, कोई प्रॉपर जनता के लक्ष्य कोई सवाल खड़े किए हैं, तो वो आम आदमी पार्टी ने किए। इस प्रकार से आम आदमी पार्टी ने अब तक चुनाव में या कोई भी कारण से शिक्षा, आरोग्य, महिला सुरक्षा ऐसे इंपॉर्टेंट मुद्दों को लेकर एक सिंपल एक पॉलिटिकल राजनीति करनी चाहिए।
जी।
बीजेपी को उसके सामने कोई काट नहीं मिल रही। अब अचानक उन लोगों ने ऐसा शुरू कर दिया कि अभी ये हिंदुत्व का मुद्दा लेके आए, और उनको शायद मौका मिला भी, क्योंकि उन्होंने जिस प्रकार से मीडिया का माध्यम करके सब कुछ करा था।
नहीं डॉक्टर साहब, आपने आपने ठीक बात कही। आप कह रहे हैं कि महंगाई को लेकर कोई सवाल नहीं पूछ रहा, आप कह रहे हैं कि एंटी इनकम्बेंसी को लेकर कोई सवाल नहीं पूछ रहा। मैं कह रहा हूं आस्था भी तो एक चीज होती है ना, एक विषय होता है।
अब भरी सभा में कह रहे हैं मैं ब्रह्मा विष्णु महेश रामकृष्ण को ईश्वर नहीं मानूंगा, और वो आम आदमी पार्टी के मंत्री हैं। तो या तो इस बयान को ओन कीजिए या इसको डिसोन कीजिए, सीधी सी बात है।
देखिए एज ए, देखिए मैं वही बात हूं कि किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को, किसी, किसी भी व्यक्ति को दूसरे,
मैं राजनीति की बात नहीं करता, मैं बस ये बात करता हूं, आस्था की बात करता हूं। मैं आपसे पूछता हूं, आम आदमी पार्टी को या इसको ओन करना चाहिए या डिसोन करना चाहिए, इसमें एतराज क्या है? आपके जो आम आदमी पार्टी के राजेंद्र गौतम मंत्री हैं, वो आज भी कह रहे हैं, हमने उनसे आज भी पूछा, वो कहते हैं हां मैं अपने बयान पर कायम हूं, मैंने कुछ गलत नहीं बोला है।
किसी भी व्यक्ति को नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, अगर, अगर आप इस तरीके से राजेंद्र गौतम जी का, राजेंद्र गौतम की जी के स्टेटमेंट को ऑन या डिसऑन करने की बात कर रहे हैं, राजेंद्र गौतम जी के स्टेटमेंट को ऑन या डिसऑन करने की बात करें तो अरविंद केजरीवाल जी ने हनुमान चालीसा भी पढ़ी है, अरविंद केजरीवाल जी ने जय श्री कृष्ण भी बोला है, तो उसे आप ऑन क्यों नहीं करते?
तो वही तो मैं कह रहा हूं, मौका परस्त राजनीति का इससे बेहतर उदाहरण नहीं होता।
देखिए हर एक चीज में पॉलिटिकल और देखिए किसी भी धर्म का, किसी भी धर्म का सम्मान होना चाहिए।
मैं आपकी बात कह रहा हूं, आपने जो कहा मैं उसको ओन करता हूं।
कोई भी धर्म ये नहीं कहता कि दूसरे धर्म की बुराई करो।
मौका परस्त राजनीति है ये, फिर इस बात को मान लीजिए। मैं ही कह रहा हूं, मौके पर हनुमान चालीसा पढ़ लिया, मौके पर टोपी पहन ली, मौका आया वोट चाहिए तो चर्च भी चले गए, गुरुद्वारे भी चले गए।
कोई भी धर्म, गौतम बुद्ध ने, नहीं नहीं नहीं, मेरा यही कहना है कि गौतम बुद्ध जी ने भी कभी ये नहीं कहा कि ये हिंदू धर्म में ये सब है।
मैं तो यही कह रहा हूं ना, अगर वोट चाहिए तो मौके के हिसाब से राजनीति कर ली, आप भी वही बात कह रहे हैं।
हनुमान जी नहीं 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 नहीं, एक मिनट, एक मिनट, देखिए गौतम बुद्ध जी ने यह भी कहा है कि कभी कभी ये नहीं कहा कि किसी दूसरे धर्म का अपमान करो, लेकिन जिस तरीके से बाबा अंबेडकर साहब के वक्त से ये जो परंपरा चली आ रही है, तो या वो, वो परंपरा पहले बीजेपी के उसमें नहीं थी, इसी वक्त मुद्दा उठाने की क्या जरूरत? उसके पीछे यही मंशा हो सकती है कि बीजेपी को और कोई मुद्दा नहीं मिल रहा तो इसी मुद्दे के ऊपर वो आम आदमी पार्टी को घेरना चाहती है।
जी ठीक है, मैं इस पर जवाब ले लेता हूं नलिन कोहली जी का। नलिन कोहली जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। बीजेपी को कोई मुद्दा नहीं मिल रहा, इसलिए इस वीडियो को तूल दिया जा रहा है। नलिन कोहली जी,
विवेक जी, ये एक महत्वपूर्ण सवाल है, इसे नजरअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि इस सवाल के साथ घोर नीति जो है केजरीवाल जी और उनके पार्टी और उनके समर्थकों के बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है। आप केजरीवाल जी को देखिए, बात करेंगे वो हम शिक्षा की बात करना चाहते हैं, वैसे एजेंडा है शराब नीति। शराब नीति में दिल्ली में एक एक्साइज पॉलिसी थी, वो एक्साइज पॉलिसी इनको खराब लगी तो इन्होंने नई वाली ले आए। जैसे घोटाला दिखा पुरानी वे पे वापस चले गए। तो अगर नई नीति इतनी अच्छी थी तो फिर उसको क्यों आपने डंप करके कूड़े के डब्बे में डाला और नई पुरानी नीति पे गए? और पुरानी नीति अगर अच्छी थी तो नई लाने की क्या आवश्यकता पड़ी? तो ये कथनी और करनी में पूरा गैप है। केजरीवाल जी जैसे आपने कहा, जब उनको सूट करेगा तो वो हनुमान चालीसा की बात करेंगे, जब उनको सूट करेगा तो उनकी पार्टी जो है हिंदू धर्म के, फिर बोलेंगे नहीं हम तो विकास चाहते हैं। क्या इनका मॉडल है? इन्होंने यही बातें उठाई थी उत्तराखंड में। उत्तराखंड में क्या मिला? जीरो बटा सन्नाटा, हर जगह इनके डिपॉजिट गए। उत्तर प्रदेश में यही बातें की, क्या हुआ? पंजाब में झूठे वादे दिखाए, आज देखिए लोग जो है रोज वहां पर प्रदर्शन करने। खालिस्तानी जो है पहली बार तीस साल में मतलब निकले हैं मार्च करते हुए, और अब अलगाववाद की बात कर रहे हैं।
वहां पर जो उनके कस्टडी में होता है पुलिस से भाग जाते हैं। तो केजरीवाल जी का मॉडल जो है वो है पिक्चर का ट्रेलर दिखाओ, असलियत बिल्कुल उससे हटके है। और वो मानते हैं कि विकास और ये जो चीजें गुजरात में हुई है ये सब मिथ्या है, बिल्कुल गलत है।
जी।
और मैं आपसे इतना जरूर कहूंगा कि इसको पूरा, इसको एक षड्यंत्र भी देखना चाहिए, राजनीतिक षड्यंत्र। इस राजनीतिक षड्यंत्र को मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, षड्यंत्र, लोगों को बेवकूफ बनाना।
ठीक है। हम्म।
दिल्ली में क्यों नहीं काम कर रहे? उनके एक मंत्री हैं, उनकी याददाश्त चली गई, कस्टडी में है। दूसरे मंत्री उनके जो है वो उनके साथ लोग हैं, वो हथियार रखते हैं, पैसा रखते हैं।
जी। जी। नलिन कोहली जी, सवाल यही है कि एक बार फिर से हिंदू मुसलमान शुरू हो गया। हमारे साथ एआईएमआईएम के प्रवक्ता वारिस पठान जुड़ गए। वारिस पठान, एक बार फिर से आप देखिए, अगर गुजरात चुनाव को देखेंगे जैसे जैसे करीब आ रहा है वैसे वैसे एक बार फिर से हिंदू मुसलमान शुरू हो गया। वहां पर पोस्टर्स भी ऐसे ही लगाए जाने लगे। किसके फायदे की राजनीति होती है हिंदू मुसलमान करके?
देखिए साहब, मुझे कहा गया था कि गुजरात चुनाव पे बात करना है आज, और जो वहाँ पर मॉब लिंचिंग हुआ खेड़ा के अंदर मुसलमान बच्चों को जो खंबे से लटका कर बांध बांध के मारा गया पुलिस द्वारा, उस चर्चा पे बात करना है। तो मैं अपनी बात को सिर्फ गुजरात चुनाव और जो लिंचिंग हुआ है उस तक ही सीमित रखूंगा साहब।
हम्म।
तो बात नंबर एक, गुजरात चुनाव है, बिल्कुल हम लोग भी लड़ने वाले हैं, पहली मर्तबा लड़ रहे हैं। इसके पहले जब कॉरपोरेशन चुनाव आया हम फर्स्ट मर्तबा गुजरात में लड़े, और यकीन मानिए 40 दिन के अंदर लोगों ने इतनी मोहब्बत से, दुआओं से नवाजा बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब को, हमारी पार्टी को, कि आज गुजरात में हमारे 25 कॉरपोरेटर हैं। और यही नहीं, हमने तकरीबन 10 हमारे नॉन मुस्लिम हिंदू भाई बहनों को टिकट दिया था, जिसमें हमारे 7 हिंदू भाई बहन जीत कर आए हैं। उसके अंदर नॉन मुस्लिम को टिकट दिया, वो भी जीत कर आए।
हम्म।
तो ये दर्शाता है कि लोगों को असद ओवैसी के प्रति मोहब्बत कितनी है, और लोग चाहते हैं विकास। लोग चाहते हैं कि अभी आप देखिए 27 साल से ज़्यादा हो गया वहाँ पे भाजपा सरकार सत्ता में है। मैं खुद जाता हूँ गुजरात, मैंने देखा है कि आप अगर दलित बस्तियों में चले जाएंगे भाई, आप अगर मुसलमान बस्तियों में चले जाएंगे तो आपको वहाँ पर कोई विकास नहीं दिखेगा। इतने बरसों से वहाँ पर रहे, कांग्रेस के विधायक रहे, तो मैं तो कहूँगा कि चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, अब ये आम आदमी पार्टी भी आ गया है वहाँ पर, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे, इनको अपनी वोट से मतलब है, विकास कार्य में किसी को दिलचस्पी नहीं है। अब उसका नतीजा आप देखिए क्या होता है गुजरात के अंदर। अगर गरबा है, देखिए सबसे पहले तो कायदे कानून का पालन आपको, हमको, तमाम लोगों को करना है।
नहीं, वारिस पठान, वारिस पठान जी, आम आदमी पार्टी कहती है, कांग्रेस कहती है, आप बी टीम है बीजेपी के, आप हर जगह हर स्टेट में जाकर आप चुनाव में एंटी बीजेपी माहौल बनाते हैं, मुस्लिमों के वोट का बाइफर्केशन करते हैं और बाइफर्केशन करके आप बीजेपी को फायदा पहुंचाते हैं।
देश संविधान पे चलेगा, रूल ऑफ लॉ पे चलेगा, कायदे कानून पे चलेगा। 10 सेकंड में अपनी बात कंप्लीट कर दूंगा।
आप कहते हैं कि कांग्रेस बीजेपी आप साथ है, साथ साथ है और वो दोनों एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं।
देखिए, अभी इतने सालों से हम तो गुजरात में चुनाव नहीं लड़े, कांग्रेस लड़ी चुनाव, तो क्यों भाजपा जीत गई? मगर अपने अंदर झांकेंगे नहीं कि इनकी वजह से बीजेपी सत्ता में बैठी है वहां पर, हम नहीं लड़े थे चुनाव, कैसे जीत गई? कितनी जगहों के ऊपर तो हम जाकर कभी खड़े भी नहीं हुए, ना कभी एक हमारा कैंडिडेट खड़ा हुआ, वहां पर भी बीजेपी जीत जाती है। मगर आपको सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है। सो कॉल्ड सेक्युलर पार्टियों को अपने अंदर झांकना चाहिए, उसके बाद दूसरे पे इल्जाम लगाना चाहिए।
जी
अब आप तो गुजरात में हो ना, तो देखो गुजरात में क्या हो रहा है। अगर कोई जाके गरबे में पत्थर मारता है, गलत है, मैं कहता हूं इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, कार्रवाई होना चाहिए, लेकिन आप उसको पकड़ के बीच चौराहे पर लाकर पब्लिक के सामने फ्लॉगिंग करोगे, ये कहाँ के कायदे में, कहाँ की पुस्तक में लिखा है, कौन से रूल बुक में लिखा हुआ है?
ठीक है, नलिन कोहली जवाब देना चाह रहे हैं, उसके बाद मुफ्ती वजाहत कासमी, उसके बाद मैं आपके पास आ रहा हूं।
किसी को, चाहे पुलिस हो या आम नागरिक हो, कायदा कानून अपने हाथ में लेने का अधिकार नहीं है।
नलिन कोहली जी ठीक है, ठीक है, वारिस पठान जी
वरना साहब एक काम करो ना, कोर्ट कचहरी को बंद कर दो, कोर्ट कचहरी को बंद कर दो, इंस्टेंट जस्टिस, जिसने किसको मारा उठाओ उसी टाइम उसको मार डालो।
ठीक है, नलिन कोहली जी ठीक है, वारिस पठान जी ठीक है, ठीक है, नलिन कोहली जी आप बोलिए।
फिर तालिबान में और हमारे में फर्क क्या रह गया साहब? तो मैं खंडन करता हूं इस बात का, और मैं आपके माध्यम से मांग करता हूं कि जिन पुलिसकर्मियों ने इस तरह की घटना को अंजाम दिया, मुसलमान युवाओं को
तो दो है यहाँ पर अलग अलग राजनीतिक दल और दोनों के आप गौर करके देखिए स्टाइल क्या है।
जी।
खंभों से लटका के मारा, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए।
आम आदमी पार्टी जो है, मैंने कहा ट्रेलर दिखाती है, पिक्चर बिल्कुल अलग है। और दूसरी तरफ है एआईएम, जो हमारे असद, असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी है और जिसके प्रवक्ता हमारे दोस्त बैठे हुए हैं वारिस पठान साहब। तो उनका क्या होता है, वो कहते हैं जी सब ध्रुवीकरण करते हैं हमें छोड़कर। इनके नेता के बाद नेता आप उठा लीजिए, ध्रुवीकरण छोड़ के कभी भी बात नहीं की। मैं आज तक कभी नहीं देखा हूं मैंने इनके नेताओं को कभी भी हिंदू मुस्लिम छोड़ के कोई बात करना, कभी भी ये क्या हमारी नीति होनी चाहिए, विकास कहना होना चाहिए, ये सवाल उठना चाहिए कि गरबा में पथराव क्यों हुआ, वहां गुस्सा हुआ, गुस्सा को कहते हैं कोर्ट कचहरी बंद कर दो। अब वारिस पठान साहब ये भी तो जवाब दीजिए, आप कोर्ट कचहरी की बात करें, जिन पर आतंकवाद का टैग लगता है आप उनको लीगल हेल्प देते हैं, आप ये चिंता नहीं करते कि आतंकवाद से कौन ग्रस्त है। तो इसलिए वारिस पठान साहब, मैं मानता हूं आपकी राजनीति एक केंद्र है, दूसरे बिल्कुल विपरीत है आम आदमी पार्टी। जन, जो गुजरात की जनता है उसे विकास चाहिए और वो विकास पिछले 25 सालों से लगातार से, उससे भी ज्यादा नरेंद्र मोदी जी की सरकार 2002 में बनी थी, लगातार आज तक वहां विकास है। एक गुजरात मॉडल को आप लोग जो है गलत बनाते रहते हैं। गुजरात का मॉडल विकास का मॉडल है, ऐसा मॉडल जो जहां पर लोग जो है गरीबों से गरीब जो हो, हर जो जाति के लोग हो, वहां पे बिना कोई चीज देखे धर्म के सबको विकास का मिला है।
जी।
इसीलिए भाजपा की सरकारें लगातार जीती है।
नलिन कोहली जी, सबसे बड़ा मुद्दा तो ध्रुवीकरण का है ना। मुफ्ती वजाहत कासमी, उसके बाद मैं आ रहा हूं वारिस पठान जी आपके पास, उसके बाद डॉक्टर एहसान त्रिवेदी आपके पास। आ, कासमी साहब, सवाल तो ध्रुवीकरण का है। आप एक मंच से दिल्ली में चुनाव से पहले हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, आपके मंत्री जो हैं, आम आदमी पार्टी के मंत्री जो हैं, वो कहते हैं कि भाई हिंदू देवी देवताओं का पूजा नहीं करेंगे, ब्रह्मा विष्णु महेश का नाम लेते हैं, धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुंचाते हैं, उसके बाद उस बयान को ओन भी करते हैं। तो चुनाव से पहले ध्रुवीकरण।
देखिए, <clears throat> केजरीवाल के बारे में सभी जानते हैं और उनको कोई सीरियस अभी लेता नहीं है। यूपी में और दूसरे प्रदेशों में उनके साथ जो हुआ, और इत्तेफाक की बात है, आपने बहुत अच्छे मौके पर मुझे बुला लिया। मैं अभी चार दिन पहले ही पंजाब से आ रहा हूँ। हर आदमी जिससे भी आप वहाँ गुफ्तगू करेंगे, आप होटल पे, चाय की दुकान पे, रेस्टोरेंट पे, खेत में, खलियान में, कहीं भी कर लीजिएगा, खालिस्तान और नशा ये दोनों चीज़ें अपने चरम पर हैं पंजाब में, और हालात पंजाब के बद से बदतर होते जा रहे हैं। डेली मर्डर की शिकायतें, डेली क्राइम बढ़ रहा है, लोग वहाँ महफूज नहीं रह गए हैं, लॉ एंड ऑर्डर ख़राब हो चुका है। और गुजरात का कोई मसला ये कोई पहली बार नहीं आ रहा है। गुजरात के मुसलमानों को लेकर के उनको लुभाने और लुझाने की बातें कांग्रेस करती रही है हमेशा, और अभी ये ओवैसी साहब की पार्टी भी करती रही है, और केजरीवाल साहब भी टोपी लगा करके पहुंच गए हैं। इनका कोई चरित्र तो होता नहीं है, ये कब हनुमान चालीसा करें, कब इफ्तार पार्टी करें, कब ये जो है नमाज में शरीक हो जाएं, कुछ पता नहीं होता इनको, ना इनका कोई दीन है ना कोई धर्म है। गुजरात के मुसलमानों से मेरा बहुत लंबे ज़माने से तल्लुकात है, बीसियों साल से मेरा आना जाना है। और जो अभी बात हो रही थी कि वहाँ मोदी जी की 2002 से अब तक सरकार है, 2022 आ गया है, 20 साल में आप गुजरात के हालात देखिए कर जा करके, गुजरात में कारोबार की, रोज़गार की किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं है।
जी।
गुजरात में कोई दंगा 20 साल में नहीं हुआ है, जबकि गुजरात का अपना एक इतिहास हुआ करता था, जो उम्र दराज लोग हैं वो जानते होंगे, और यहाँ पैनलिस्ट जितने बैठे हैं मेरे साथी ये भी जानते होंगे कि हर 2-4 महीने से वहाँ राइट्स हो जाते थे, दंगा हो जाते थे और परेशानियाँ थी। और मैं आज आपको गुजरात के मुसलमानों की एक ख़ास बात बताना चाहूँगा india tv के माध्यम से, ताकि लोग सुन लें। गुजरात का मुसलमान चूंकि जब दंगा हुआ तो यहाँ के मिल्ली संगठनों ने उनके उस फसाद को, दंगे को रोजगार बना लिया था अपना। अमेरिका से लेकर अफ्रीका तक चंदा मांगते थे, भीख मांगते थे उनके नाम पर। गुजरात गुजराती एक सक्षम कौम है पूरी दुनिया में, आप कहीं भी जाएंगे वो रोजगार है। वो हिंदू मुस्लिम से बहस नहीं करूंगा मैं यहाँ पर, गुजराती ओनली में बात करूंगा। वो कहीं भी अपना रोजगार उनको बहुत आसानी से करना आता है और पूरी दुनिया में वो अपने जहां भी हैं वो अपने रोजगार पर खड़े हुए हैं।
जी।
तो मेरी गुजराती मुसलमानों से बातचीत होती थी, चूंकि बंबई में बड़े पैमाने पर गुजराती मुसलमान हैं, तो वो इस बात से बहुत नाराज था कि ये मुस्लिम संगठन, मुस्लिम लीडरशिप, चाहे वो ओवैसी हो चाहे वो जमीयत हो, ये जो भी हो, कि दंगा हो गया, चला गया, बात खत्म हो गई, जो कुछ होना था वो हुआ, और 20 साल से हम सुकून की जिंदगी गुजार रहे हैं, एक छोटा सा दंगा भी गुजरात में नहीं हुआ। हम हिंदू मुस्लिम सब एक साथ रहकर अच्छा कारोबार करते हैं, एक अच्छी सड़क बनती है उस पर हिंदू भी चलता है, मुस्लिम भी चलता है, बिजली की कमी नहीं है, पानी की कमी नहीं है, कोई वहां गुंडागर्दी नहीं हो रही है, जमीन माफिया नहीं है, कोई वसूली नहीं कर रहा है।
जी। जी। 20 साल में विकास हुआ है, काम हुआ है, लेकिन जो बड़ी बात आप कह रहे हैं इस मुद्दे को लेकर, मैं उसका जवाब मैं उसका जवाब इरसान त्रिवेदी से ले लेता हूं। कासमी साहब एक सेकंड। त्रिवेदी साहब, साफ तौर पर उनका कहना है कि बस वोट ही ईमान है, बाकी और कुछ नहीं है, धर्म वर्ण अपनी जगह पर है, सिर्फ वोट है और वोट ही सबसे बड़ा ईमान है आम आदमी पार्टी और केजरीवाल के लिए।
ये जो ये जो साहब
कासमी साहब साफ तौर पर कह रहे हैं।
ये जो साहब अभी बोल रहे हैं कि मैंने ये किया वो किया विकास और वो सब, भैया मैं गुजरात में रहता हूँ और यहाँ पे जिस प्रकार से विकास की बातें होती है, भैया नर्मदा कैनाल का काम अभी बाकी है। भैया यहाँ पे भी कोई एक बंदा शायद सिर्फ सिंपल Facebook पे कुछ लिख देता है, उसकी हत्या हो जाती है। या यहाँ पे कहीं पे भी देसी तमंचे पाए जाते हैं, आए दिन बच्चियों पर रेप, बलात्कार, बलात्कार की कोशिशें होती है। यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर ड्रग्स पकड़े जाते हैं, ड्रग्स के मामले के और केसेस बढ़ते जाते हैं। कुछ गलियों में आजकल जाना मुश्किल है क्योंकि वहाँ पे सरेआम ड्रग्स बिकते हैं।
हम्म।
सर जिस तरीके से गुजरात में माहौल है उस तरीके से अब जो परिस्थितियाँ बन रही है, जनता को विकल्प चाहिए और वो।
लगता है डॉक्टर एहसान त्रिवेदी आ, आ, का कनेक्शन इस वक्त लूज हुआ है या फिर आ, उनसे टेक्निकल कुछ इशू है। नलिन कोहली जी कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन नलिन जी सवाल का जवाब कोई नहीं दे रहा। मैंने त्रिवेदी जी से यही सवाल पूछा कि क्या सिर्फ वोट ही ईमान है, तो फिर वो बाकी मुद्दों पर चले गए, एंटी इनकम्बेंसी के मुद्दों पर, महंगाई के मुद्दों पर, तमाम मुद्दों पर। इस लाइन पर ना आम आदमी पार्टी जवाब दे रही है ना उनके समर्थक बात कर रहे हैं।
विवेक जी
नलिन कोहली जी।
विवेक जी, आपका सवा, सवाल जो है प्रासंगिक और महत्वपूर्ण दोनों है, और मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं इस सवाल का जवाब आपके शो के एंड तक नहीं देंगे, क्योंकि इस सवाल से वो भागेंगे। इस सवाल में सच ही है, और केजरीवाल जी और उनकी पार्टी ने सच कब बोला है ये बताइए ना। उन्होंने, आप खुद देखिए, केजरीवाल जी उनका जो इतिहास है, उन्होंने कहा मैं कांग्रेस के साथ नहीं जाऊंगा, बच्चों की कसम खाता हूं। हमारे कान पक गए थे रेडियो पे सुन सुन के। जैसे आ गया है इलेक्शन का रिजल्ट, कांग्रेस के साथ गए। आप आगे बढ़िए, केजरीवाल जी के साथ जितने लोग थे, मैं अन्ना का साथ नहीं छोड़ूंगा, अन्ना जी के साथ क्या हुआ? फिर ये खड़े हो गए और कहा जी मैं अराजक हूं, खुद स्वयं उन्होंने कहा मैं अराजक हूं और मैं 26 जनवरी के परेड को नहीं होने दूंगा। फिर संविधान की शपथ लेते हैं वो। उसके बाद आप देखिए केजरीवाल जी का मॉडल, हमारे यहाँ कोई चोरी नहीं होगी, करप्शन नहीं होगी, हम कहते हैं हमने सर्टिफिकेट दिया है, जो लोग आए हैं कभी भी गलत नहीं करेंगे। उनके एक मंत्री जो है 45 दिन जो है पुलिस कस्टडी में रहे, सत्येंद्र जैन। उनसे सवाल पूछे जाए तो कहते हैं मुझे याद नहीं है पैसे कहां से आए। तो अगर इतनी उनकी याददाश्त खराब है तो वो सरकार में क्यों है? फिर उन्होंने कहा दिल्ली में हमने शिक्षा नीति लाया है बहुत बड़ा, क्लासरूम में जाकर देखिए तो दिक्कत है, अस्पताल की जगह मोहल्ला क्लिनिक है, वहां कोई दवाई नहीं मिलती, डॉक्टर नहीं मिलता है।
जी
तो इनका मॉडल है मार्केटिंग का मॉडल और झूठ का। असली ये ध्रुवीकरण करते हैं। कासमी साहब ने बहुत डिटेल में आपको गुजरात की परिस्थिति बताई, लेकिन इस पर वो कहेंगे नहीं नहीं कासमी साहब जो है झूठ बोल रहे हैं। तो केजरीवाल जी का पंजाब की स्थिति बताई, आज पंजाब की स्थिति देश के लिए एक चिंता बन सकती है, हम सब ने उसको देखा है। लेकिन केजरीवाल जी कहेंगे हमारा सबसे बढ़िया है। अब उनके मुख्यमंत्री पे भी अजीब और गरीब चीजें आती है मीडिया में, उसको डिनाई जरूर करें, लेकिन ये चर्चाएं क्यों आती है? तो गवर्नेंस से लेना देना कुछ नहीं है, ध्रुवीकरण के आधार पे काम करेंगे ये लोग, और ध्रुवीकरण पे आप सवाल पूछेंगे तो आप पर वार करेंगे कि ये विषय नहीं है।
जी, वारिस पठान जी, क्या ध्रुवीकरण एकमात्र मुद्दा है गुजरात चुनाव में?
देखिए, अभी मैं मेरे मित्र नलिन कोहली जी जो सीनियर काउंसिल भी है, बहुत एजुकेटेड है, पढ़े लिखे आदमी, उनकी बात सुन रहा था। जब अगर इस प्रकार का व्यक्ति जो इतना समझदार आदमी है, जब वो अगर ये कह दे कि मॉब लिंच जो लिंचिंग हुई वो बराबर थी और कोर्ट कचहरी में ले जाना नहीं चाहिए था, बराबर उनको सबक सिखाया, तो मेरे को साफ जाहिर हो गया कि देश में रेडिकलाइजेशन कितना बढ़ चुका है और मोदी के राज में हमारा देश किस दिशा में चला जा चुका है।
मैंने ऐसे नहीं कहा।
ये एक बहुत ही मेरे लिए शर्मनाक नहीं, कंडेमनेबल बात मुझे लग रही है कि नलिन कोहली जैसा आदमी इस तरह की बात कर रहा है। बात नंबर दो, ध्रुवीकरण कौन कर रहा है? ये तो भाजपा का पूरा मुद्दा ये ध्रुवीकरण करना। ये दो से लेके 360 क्रॉस कर गए किस चीज के ऊपर? गाय, गंगा, दंगा, मंदिर, यही करके ये यहाँ तक पहुंचे।
जी।
कभी इन्होंने विकास की बात की है?
ठीक है।
आप इनको सवाल करिए बढ़ती हुई महंगाई के ऊपर, बढ़ते हुए बेरोजगारी पे, ये चीता से भी फास्ट भाग जाएंगे, इनके पास जवाब नहीं है।
जी। नहीं तो वारिस पठान जी, बीजेपी वाले कहते हैं आपकी पूरी की पूरी पार्टी ध्रुवीकरण आधारित है, वो तो कहते हैं आपकी पार्टी धर्म के बेस पर है।
आप इनको सवाल करिए कि आठ डॉलर के बनाम रुपया कहां तक चला गया है और सौ पार कर लेगा थोड़े दिन में, इनके पास जवाब नहीं है, ये भाग जाएंगे।
मैं इसका जवाब लूंगा नलिन कोहली से और आपके पास वापस लौट रहा हूं। मुझे एक ब्रेक लेना होगा, ब्रेक के बाद फौरन लौट रहे तमाम मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। डिबेट लगातार जारी है गुजरात के इस नए विवाद पर, गुजरात के इस नए सियासी बखेड़े पर। मुकाबले में बहस लगातार जारी है, तमाम बड़े मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं। नलिन कोहली जी को जवाब देना चाह रहे थे, नलिन कोहली जी आप इस पर ध्रुवीकरण वाले मुद्दे पर जवाब दीजिए। सबसे ज्यादा ध्रुवीकरण के आरोप आपके ऊपर लगा रहे हैं एमआईएम के प्रवक्ता।
पहली बात, वारिस पठान जी ने जैसे कहा मेरे मित्र हैं, वो भी एक बहुत उम्दा वकील है, तो उन्होंने वकील की पाली खेली। मैं वारिस पठान साहब से कहूंगा कि कानून अपना काम करे, ये तो हम सब मानते हैं और इसी से जीते हैं। लेकिन मैंने कहा जहां पर आप बात करते हैं लिंचिंग के, उसके साथ साथ गरबा के समय पे पथरावबाजी हो, इसको कैसे नजरअंदाज कर सकते हैं ना। तो कहीं ना कहीं कोई ध्रुवीकरण कराना चाहता था, वहां पर चाहता था कि नवरात्रि जो इतनी महत्वपूर्ण है गुजरात के लिए, पश्चिम के लिए, देश के लिए, जहां देवी की पूजा होती है, लोग आस्था के साथ जाते हैं और उसको सेलिब्रेट करते हैं, वहां पर ऐसा मैं उतना ही इसको गलत मानता हूं जितने आपके रोजे के दिन या आपकी ईद के समय कोई इस प्रकार की चीज करे।
जी। जी।
तो इसमें ये ध्रुवीकरण की राजनीति करने वाले लोग हैं। और वारिस पठान साहब को बड़े मैं इज्जत के साथ कहना चाहूंगा कि आपके नेताओं की एक एक बयान को उठाइए आप, वहां पर विकास की कोई बात ही नहीं है, हमेशा ही हमेशा ध्रुवीकरण की बात होती है।
जी।
तो ये ध्रुवीकरण करने के लिए लोग इच्छुक हैं क्योंकि भय के आधार पे लेना चाहते हैं। भाजपा के मॉडल को प्लीज समझिए। उत्तर प्रदेश में हमने चुनावों में देखा बहुत ध्रुवीकरण और करने की बात की कि जात के आधार पे होगा, लेकिन उत्तर प्रदेश में सरकार कैसे बनी? क्योंकि आज देश में लाभार्थियों की एक भूमिका हो गई है, जिनको लाभ डायरेक्टली मिला है, चोरी नहीं हुई, गैस घर तक पहुंचा है दस करोड़ लोगों को, ऐसे ही बैंक अकाउंट खुले, ये लाभार्थी गुजरात में भी उतने हैं।
जी। जी।
तो जो विकास जानते हैं वो इन पचड़ों में नहीं पड़ेंगे जैसे आम आदमी पार्टी चाहती है या एआईएम चाहती है।
ठीक है, आम आदमी पार्टी, ईशान त्रिवेदी कुछ कहना चाह रहे हैं। ईशान त्रिवेदी, आपको आवाज मिल रही है?
देखिए, मुझे आवाज मिल रही है, आपको मेरी आवाज आ रही है?
हाँ जी बिल्कुल, आप अपना जवाब पूरा कीजिए।
आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल। सी, सबसे पहले ये जो मामला है, भारतीय जनता पार्टी पूरी बौखला गई है, उनको कोई मुद्दा ही नहीं मिल रहा, कोई कुछ भी बोले। अगर आप शराब नीति के बारे में विरोध करते हैं तो आप बताइए कि सिसोदिया जी को अब तक क्यों जेल में नहीं डाला? जिस तरीके से एक प्रकार का उनको कोई मुद्दा नहीं रही है। देखा, देखो दिल्ली में तो भी पिछले काफी सालों से बीजेपी पूरे हाशिया में है, बीजेपी कहीं पे नहीं है। पंजाब में भी अब तक अकाली दल के साथ कुछ कर रहे थे, अब उनको भी कोई जगह नहीं मिली है। इसलिए अभी भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से कोशिश कर रही है कि अपनी बची कुची जो भी इज्जत है गुजरात में, वो भी शायद आम आदमी पार्टी की जो भी अच्छी विचारधारा है उसके कारण ये पूरा उनके हाथ से वो मामला फिसल ना जाए, इस तरीके से उन्होंने एक हिंदुत्व का मुद्दा उठाया है।
जी। जी। लेकिन त्रिवेदी जी मुझे एक बात बताइए।
अब ये हिंदुत्व के मुद्दे के ऊपर एक ही है कि कोई भी धर्म दूसरे धर्म की बुराई नहीं कर सकता, लेकिन नहीं करनी चाहिए।
जी ठीक है जी, नहीं कर सकता, बिल्कुल सही बात है। तो ये जो लाइन है, मैं किसी भी हिंदू देवी देवता की पूजा नहीं करूंगा, ये आम आदमी पार्टी के मंत्री जो कह रहे हैं, इससे क्या आम आदमी पार्टी की इज्जत बहुत अच्छी हो जाएगी गुजरात में?
सर मैं वही बोल रहा हूं, आप, आप ये बोलिए कि ये कितने सालों से ये हो रहा है और उसमें आम आदमी पार्टी को क्यों बीच में आ रहे हैं?
नहीं, आप इज्जत की बात कर रहे हैं, मुझे बताइए। संविधान कहता है कि एक दूसरे के धर्म का सम्मान होना चाहिए और खुले आम मंच से यह कहा जाता है कि ब्रह्मा विष्णु महेश को नहीं मानेंगे।
मुझे एक बताइए कि आप आम आदमी पार्टी क्यों बीच में आ रही है? राजेंद्र गौतम जी एक, एक बुद्ध, बुद्ध समाज के वो प्रचारक हैं,
त्रिवेदी जी आप अच्छे प्रवक्ता हैं, मेरा सवाल सुन लीजिए।
बट लेकिन वो आम आदमी पार्टी कहाँ कह रही है सर?
मैं
मुझे वो बताइए, आप आम आदमी पार्टी कहाँ से कह रही है?
जी तो मुझे बताइए, ये जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं,
आम आदमी पार्टी तो नहीं बोल रही ना, अरविंद केजरीवाल जी तो नहीं बोल रहे
मंत्री,
आम आदमी पार्टी के जो मंत्री हैं, उनका, उनके बारे क्या वो आप आपकी पार्टी के नहीं है?
ना। सर संविधान के पद पे तो देवेंद्र फडणवीस जी भी हैं, देवेंद्र फडणवीस जी भी हैं, देवेंद्र फडणवीस जी भी हैं और नितिन गडकरी जी भी हैं।
अरे मुझे राजेंद्र गौतम, राजेंद्र गौतम किस पार्टी के मंत्री हैं बताइए मुझे।
सर राजेंद्र गौतम मंत्री होने से पहले ही वो ऑलरेडी गौतम एक पूरा वो जो भगवान बुद्ध के अनुयायी हैं और उनके उसमें आप ऐसा है तो पूरी अगर बीजेपी के हाथ में सत्ता है तो आप बताइए कि ये जो ओथ है, ये जो प्रतिज्ञा है, वो प्रतिज्ञा में चेंज करवाइए, क्या वो कर सकते हैं?
लाइव नहीं दिख रहा है, लाइव नहीं आ रहा है।
नहीं नहीं, आप इसको सही मान रहे हैं मतलब?
मैं किसी को सही या गलत नहीं मान रहा, मैं सिर्फ इतना मानता हूं कि एक प्राइवेट फंक्शन को आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल से जोड़ना ये गलत बात है
तो आप इसका सपोर्ट करते हैं। सर। पांच नेता मंच पर, हजारों लोग नीचे भीड़ में, ये प्राइवेट फंक्शन कैसे हो गया?
सर जी। लेकिन वो आम आदमी पार्टी का फंक्शन नहीं था ना, वो दिल्ली सरकार का फंक्शन नहीं था
तो नेता तो आपके हैं, मंत्री तो आपके हैं, उनकी भी तो जिम्मेदारी है, पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, आम आदमी पार्टी के नाम पर वोट लिया है, आम आदमी पार्टी के मंत्री हैं, आम आदमी पार्टी के कैबिनेट में हैं।
सर जी। तो, तो फिर तो, तो फिर मुझे बताइए, तो, तो मुझे बताइए कि अगर नरेंद्र मोदी जी किसी मंदिर में पूजा करते हैं अगर अगर नरेंद्र मोदी जी किसी मंदिर में पूजा करते हैं वो तो क्या बोलेंगे? आप बीजेपी के नेता मंदिर में पूजा करते हैं ऐसा बताएंगे कि देश के प्रधानमंत्री मंदिर में पूजा कर रहे हैं ऐसा बताएंगे?
तो ये कहेंगे कि नरेंद्र, ठीक है, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं, बाकी नलिन कोहली बोलेंगे।
बोलिए।
अगर नरेंद्र मोदी जी किसी मंदिर में किसी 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 मंदिर में पूजा करते हैं तो उनको भक्त कहा जाता है, उनको शिव भक्त कहा जाता है।
मैं वही बोल रहा हूं कि किसी भी चीज को आप आप किस क्यों हिंदू मुस्लिम के तुष्टिकरण पे कर, काम कर रहे हैं? क्यों ये हिंदू मुस्लिम के ऊपर तुष्टिकरण हो रहा है? इसमें हिंदू मुस्लिम का तुष्टिकरण होना ही नहीं चाहिए।
अगर राजेंद्र गौतम कह रहे हैं मैं ब्रह्मा विष्णु महेश को नहीं मानता है, तो इसको क्या कहेंगे, मुझे यह बता दीजिए आप।
जिस तरीके से ये माहौल बनाया गया है, ये बीजेपी की मेली मंशा है, ये माहौल ही नहीं बनना चाहिए था,
ये माहौल तो बनाया किसने?
क्योंकि ये बीजेपी की एक मेली मंशा है, उनको कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए ये मुद्दा उन्होंने उठाया है।
या तो राजेंद्र गौतम बीजेपी से मिले हुए, ये बात कह दीजिए आप। आप कह रहे हैं पोस्टर्स भी बीजेपी ने नहीं लगवाए।
लाइव ही नहीं है, कुछ है ही नहीं, फालतू है।
सर वो एक गौतम गौ, एक गौतम कोई भी एक प्राइवेट फंक्शन में आए हुए एक एक आमंत्रित मेहमान थे।
जी जी
मैं ये नहीं कह रहा कि कोई भी धर्म दूसरे धर्म को बुराई करे, ऐसा नहीं होना चाहिए।
ठीक है।
मैं उसके ऊपर मैं शत प्रतिशत सत्य बोल रहा हूं, लेकिन जिस तरीके से माहौल
वारिस पठान जी कुछ कहना चाह रहे हैं इस पर? जी जी
और मैं भी कुछ कहूंगा।
बनाया है वो बीजेपी की मेली मंशा है।
नहीं, ठीक है, आप कह रहे हैं बीजेपी की मंशा है, हर कोई ध्रुवीकरण की राजनीति कर रहा है लेकिन इसको मानने के लिए तैयार नहीं। वारिस पठान जी कुछ कहना चाह रहे हैं। वारिस पठान जी,
नहीं देखिए, मैंने इनकी बातों को पूरा सुना नहीं क्योंकि मेरा लाइन कट गया था। आप सवाल करिए, मैं जवाब दूंगा। गुजरात चुनाव के ऊपर मैं अपनी बात रख रहा था, शायद बीच में बात कट गई सर।
पोलराइजेशन की बात हो रही है जी, पोलराइजेशन की बात हो रही है, असली हिंदू नकली हिंदू की बात हो रही है, मुसलमानों के पैरोकार की बात हो रही है, कोई विकास के मॉडल की बात नहीं कर रहा।
हमारा ये मानना है हम गुजरात में चुनाव लड़ने जा रहे हैं, हमारे मुद्दों को पोलराइजेशन तो कौन कर रहा है वो सब ने देखा ना, क्या हुआ। पोलराइजेशन पे ही मैं आ रहा हूँ। नहीं नहीं, यहाँ तो सब, यहाँ होड़ लगी, यहाँ हो, बिल्कुल सही बात कहा, किसी कोई भी विकास की बात नहीं कर रहा। यहाँ पे होड़ लगी हुई है कि सबसे बड़ा हिंदू कौन, मोदी जी बोलते हैं मैं सबसे बड़ा हिंदू हूँ, राहुल गांधी जनेधारू बताते हैं अपने आप को, केजरीवाल कुछ और बता रहे हैं अपने आप को। मगर हकीकत का अगर इनको सवाल करो कि आज की इकोनॉमी के ऊपर बढ़ती हुई महंगाई, बेरोजगारी पे इनके पास जवाब नहीं है। अब पोलराइजेशन का दूसरा तरीका तो आप हम सब देख रहे हैं, कर्नाटका के बीदर में क्या हुआ दो दिन पहले, किस तरह से कितने गुंडे घुस गए, 500 साल पुरानी मस्जिद मदरसा के अंदर जाकर ताला तोड़ दिया गेट का, अंदर चले गए, पूजा कर दी और चिल्ला रहे, राम नारेबाजी लगा रहे। अब सोचो इसी तरह की हरकत किसी मुसलमान ने किया होता तो अब तक उस पर यूएपी का कानून लग जाता, उसके घर पे बुलडोजर चल जाते। मगर यहाँ चार पांच आदमी को अरेस्ट किया है, कुछ नहीं। तो क्या सीएम की इजाज़त के बिना हो सकता है? क्या इंटेलिजेंस का फेलियर ये नहीं है? तो ये पोलराइजेशन का एक तरीका है, जो गुजरात में हो रहा है वो भी पोलराइजेशन का तरीका है, क्योंकि असल मुद्दों से ध्यान भटकाना है। अगर आज जनता सवाल कर दे कि डॉलर के बनिस्बत रुपया तो अभी तक सौ पे चला जाएगा, सेंचुरी क्रॉस कर देगा आर्थिक स्थिति के ऊपर, तो इनके पास जवाब नहीं है। जनता सवाल करेगी पेट्रोल डीजल गैस के बढ़ते हुए दामों के ऊपर, इनके पास जवाब नहीं है सब। अगर आप इनको सवाल कर लो कि बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है कि आज आम युवा के पास खुद को खाने के लिए पैसा नहीं है, कहाँ से अपनी बीवी बच्चे का पेट पालेगा, इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है, कोई जवाब नहीं है। अब ये सारे जवाबों से देश की जनता का ध्यान भटकाने के लिए भाजपा सरकार के पास एक ही मुद्दा रह गया है, किसी भी तरह मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाओ, मुसलमानों को बेइज्जत करो, मुसलमानों को डिमिनिम करो और अपनी सत्ता का मजा लेते रहो। मगर ये देश की जनता जनार्दन है, देश की जनता सब समझ गई है और अब इनको जवाब मिलेगा बैलेट के थ्रू।
ठीक है, मैं जी जी
अभी क्या बताइए आप, इतना बड़ा हादसा हो जाता है देश के अंदर कि इतने सारे लोग चले जाते हैं, ताला तोड़ देते हैं, नारे लगाते हैं और पुलिस एक्शन में चार पांच आदमी को पकड़ती है, यूएपी भी नहीं।
जी, मैं इसका जवाब मुफ्ती वजाहत कासमी से ले लेता हूं, उसके बाद नलिन कोहली जी आपके पास आ रहा हूं।
इसकी वजह से पूरा कम्युनल फ्लेयर हो सकता था पूरे देश के अंदर।
जी, मुफ्ती वजाहत कासमी अभी अभी गुजरात से लौटे हैं, ये कह भी रहे थे। मुफ्ती वजाहत कासमी साहब।
देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि गुजरात का मुसलमान ध्रुवीकरण में विश्वास नहीं रखता। दरअसल इनकी सबकी अपनी अपनी भाषा है। अगर सरतन से जुदा के नारे हैदराबाद में लगते हैं तो ये उसको ध्रुवीकरण नहीं मानते। अगर ये हैदराबाद में जो है देश को जलाने की और पूरे इलाके को जलाने की बात करते हैं, वो ध्रुवीकरण नहीं है। अगर अकबरुद्दीन ओवैसी राम की माँ पर और इमाम हिंद, देखो हमारे मुफ्तियान किराम ने लिखा है कि हम राम को इमाम हिंद मानते हैं, अल्लामा अल्लामा इकबाल ने लिखा है, लेकिन अकबरुद्दीन ओवैसी राम की माताजी को जो है वो कुछ भी कह देते हैं। पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटाई, वो ध्रुवीकरण नहीं है। ये सब बातें होती रहेंगी और भारतीय जनता पार्टी या दूसरी पार्टियों पर ये लोग इल्ज़ाम लगाते रहेंगे अपने अपने तरीके से। मैं कहता हूँ मुसलमान तो पिछले पचास साठ सालों से कभी समाजवादी का, कभी लालू का, कभी कालू का, कभी केजरीवाल का, ये सब का वोट बैंक ही रहा है। भाई जब केजरीवाल राज्यसभा दे रहे थे, दिल्ली से तीन राज्यसभा सांसद मुंतखब होने थे, तो उन्होंने तीन राज्यसभा किसको दी, वो ध्रुवीकरण नहीं है। और माननीय मोदी जी की बात अभी हो रही थी, मोदी जी ने कभी हिंदू, मैं अच्छा हिंदू हूँ, बड़ा हिंदू हूँ, नकली हूँ, असली, उस पर तो बात ही नहीं की। उन्होंने कहा मैं सवा सौ करोड़ देशवासियों का प्रधानमंत्री हूँ। उन्होंने जो है नजमा हेपतुल्ला से लेकर के मुख्तार अब्बास नकवी से लेकर के अभी गुलाम अली खटाना को जम्मू कश्मीर से राज्यसभा भेजा, वहाँ ध्रुवीकरण ये बता देंगे कि वहाँ ध्रुवीकरण हो रहा है हिंदुओं के लिए, और या ये सब बातें फर्जी हो रही हैं। गुजरात का मुसलमान इस बात पर इतना गुस्सा है, मैं मैं कह रहा हूं ना, मेरे साथ चलिए ये, और गुजरात में चुनाव भी होगा मेरे भाई, रिजल्ट भी आएगा और फिर हम india tv पर होंगे, तो मैं इन सबको दिखाऊंगा कि गुजरात का मुसलमान या गुजरात का वोटर्स जो है वो किस कदर जागरूक है। उन्होंने विकास को वोट किया है, तरक्की को वोट किया है, उन्होंने ध्रुवीकरण को, तास्सुब को, नफरत को, फसाद को, दंगे को वोट नहीं किया है। गुजरात का मुसलमान इस बात से नाराज होता है कि यूपी के, बिहार के, हैदराबाद के, तेलंगाना के, कर्नाटक के लोग हमारे हमारे बारे में क्यों बातें करते हैं, हमारे दरमियान क्यों दीवार पैदा कर रहे हैं। वहाँ हिंदू की, मुस्लिम की, सबकी दुकानें एक साथ हैं, सबके कारोबार एक साथ हैं।
जी।
और मैं कह रहा हूँ, अभी कुछ देर पहले आम आदमी के प्रवक्ता न जाने क्या क्या बता रहे थे, वो आपको ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि उनका मंत्री हो, संतरी हो, कोई पार्टी में कुछ नहीं, वन मैन शो वहां केजरीवाल है।
हम्म
तो अब आप देख लीजिए केजरीवाल की विचारधारा, कब वो हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, कब वो मस्जिद जाते हैं, कब वो इफ्तार करते हैं, कब वो टोपी लगा ले, कब वो रुमाल लगा ले, बस उसी से आप जो है देश के करोड़ों लोग समझ लेंगे कि केजरीवाल की भाषा में, केजरीवाल के चरित्र में, केजरीवाल के अखलाक में क्या सब फर्क है, वो सब चीजें लोगों के सामने आ जाएंगी।
आप भी तो मोदी जी मोदी जी कर रहे हैं।
अरे भाई, दिल्ली में मैंने अपनी जिंदगी में कभी सड़कें टूटी हुई नहीं देखी।
आप मेरे साथ दिल्ली निकल जाइए, मैं आपको दिखा देता हूँ, सड़कों की मरम्मत के पैसे इनके पास नहीं है। और दिल्ली के हर तीसरे आदमी को इन्होंने शराबी बना दिया है, मुफ्त में शराब बांट, हमारी माए बहनें इनको बददुआएं दे रही हैं, लोगों के घर तबाह बर्बाद कर दिए हैं शराब पिला पिला करके।
जी ठीक है, मैं इरसान त्रिवेदी जी जवाब ले, त्रिवेदी जी।
और ये आज बातें कर रहे हैं तरक्की की और विकास की। क्या इस देश में यही तरक्की होनी थी कि हर दूसरा आदमी शराबी हो?
ठीक है त्रिवेदी जी, क्या कुर्सी पर पहुंचने की लालसा इतनी है कि किसी भी धर्म का अपमान कर देंगे, किसी भी धर्म की देवी देवताओं को मानने से इनकार कर देंगे, किसी भी धर्म की आस्था को ठेस पहुंचा देंगे?
मैं फिर से यही दोहराता हूं, मैं फिर से यही दोहराता हूं कि किसी भी धर्म को दूसरे धर्म की आस्था को ठेस पहुंचाने का अधिकार नहीं है। और हमें पहले से, मैं जब से छोटा हूं तब से मुझे तो यही सिखाया है कि सभी धर्मों का सम्मान किया जाए। अब जिस प्रकार से कोई मुद्दा नहीं मिल रहा, जिस तरीके से सर ने बोला कि आप देखिए दिल्ली में सड़कें कभी देखी नहीं है, अरे क्या बात कर रहे हैं सर, दिल्ली में पहले तो काफ़ी वो बहुत ही खराब माहौल था, अब देखिए वहाँ की स्कूलों की कितनी अच्छी सी अच्छे हुए, कोई लोगों की शिक्षा में अच्छा एक परिवर्तन आया जो अमेरिका के लेवल पे भी अप्रिशिएट हुआ है।
आज बारिश हुई है मेरे भाई त्रिवेदी साहब, आज बारिश हुई है, पूरी दिल्ली में पानी भरा हुआ है।
वहाँ पे आरोग्य भी की सुविधाएं भी काफ़ी इंप्रूव हुई है। यहाँ पे गुजरात में देखिए सर, यहाँ पे गुजरात में ये भी सड़कें टूटी हुई मिलेगी आपको।
आज ही बारिश हुई है, पूरी दिल्ली में पानी भरा हुआ है।
मेरी वही बोल रहा हूँ सर, आप, आपने अपने बोल लिया, मैंने आपकी बात सुन ली, आपने बोल लिया, मैंने सुन लिया, लेकिन एक सिंपल चीज है कि जिस प्रकार की एक, एक माहौल बनाने की कोशिश है, एंटी इनकम्बेंसी केजरीवाल जी के खिलाफ खड़ी कर रही है, उसका सिंपल रीजन है आज हम लोग क्यों डिस्कशन कर रहे हैं सर, आज हम लोग क्यों डिस्कशन कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी से अरविंद केजरीवाल जी की लोकप्रियता देखी नहीं जा रही।
तो भाई बात का जवाब दीजिए, आप घुमाते फिराते बहुत है, बात का जवाब नहीं देते हैं यार।
आम आदमी पार्टी की जिस तरीके से पॉपुलैरिटी गुजरात में बढ़ रही है वो भारतीय जनता पार्टी से देखी नहीं जा रही।
नहीं नहीं त्रिवेदी जी, त्रिवेदी जी, त्रिवेदी जी, ये कौन सा मीट, ये किस मीटर से आप लोकप्रियता नापते हैं मुझे नहीं पता।
उसी का सिंपल रीजन है कि उस तरीके से किस तरीके केजरीवाल जी के खिलाफ माहौल बनाया जाए।
नहीं नहीं, आपने जो कहा उसका उसका मैं जवाब दे दूं, क्योंकि आज हम लोग क्यों बैठे हैं, आप कौन से मीटर से लोकप्रियता नापते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन आज हम इसलिए बैठे हैं क्योंकि राजेंद्र गौतम जी ने एक मंच में सरेआम कहा कि मैं ब्रह्मा विष्णु महेश को नहीं
सर आप ये बताइए कि आपने पोस्टर
विवेक जी, मैं भी कुछ
मानने की
देखे हैं,
कहना चाहूंगा।
शपथ लेता हूं, इसलिए बैठा हूं।
आपने पोस्टर देखे हैं
नलिन कोहली जी जवाब दे रहे हैं, आप, आप कुछ कहना चाह रहे हैं बोल लीजिए।
सर, आपने पोस्टर देखे हैं ना, वो पोस्टर में, वो पोस्टर में अरविंद केजरीवाल जी को मुसलमान क्यों बताया वो
हाँ हाँ,
ऑफ कर दो, ऑफ कर दो, फालतू एकदम।
बताइए, अरविंद केजरीवाल जी को टोपी क्यों पहनाई है वो बताइए।
किसने बताया, किसने बताया, किसने बताया त्रिवेदी जी, किसने बताया?
जिस प्रकार से अरविंद केजरीवाल का नाम खराब करने की भारतीय जनता पार्टी की कोशिश की गई है, वही बताता है कि कहा
तो वो तो पहनते हैं टोपी, अरे भाई वो टोपी पहनते हैं, रुमाल लगाते हैं मेरे भाई,
ये रिकॉर्ड कर रहा है क्या
जिस जिन लोगों
वो सब कर।
नहीं नहीं, मैं
ने उनके
कर रहा है?
पूछ रहा हूं किसने बताया?
पोस्टर्स बनाए हैं, जिन लोगों ने उनका विरोध किया है, उनको भी ये नहीं पता कि कौन से धर्म के कौन सी कौन सी चीज एक्चुअली शुरू हुई थी।
जी
कब ऑन करेगा? लाइव टीवी पे तो दूसरा आ रहा है।
जिन लोगों ने ये पोस्टर बनाए उनको भी नहीं पता कि अरविंद
विवेक जी,
जी, नलिन कोहली जी कुछ कहना चाह रहे हैं, ठीक है जवाब ले लेते हैं।
केजरीवाल जी और ये, ये मामला कैसे शुरू हुआ है।
जी नलिन कोहली जी।
तो मैं यही बोलता हूं कि किसी के पास नॉलेज नहीं है।
विवेक जी, विवेक जी, मैं तीन चार बातें कहना चाहूंगा।
हम्म
आप याद करिए 2012, 13, 14 में इन्होंने कहा था जी आम आदमी पार्टी की टोपी है, जो आम आदमी पार्टी की टोपी पहनता है वो ईमानदार है। इन्होंने कहा था, इनके दावे थे। आज देश को ये टोपी पहना रहे हैं झूठ बोल बोल के।
आप देखिए, आप ही के कार्यक्रम में बहुत अति महत्वपूर्ण बात निकली है आज। इन्होंने कहा जी प्राइवेट प्रोग्राम है, आपने कहा हजारों लोग हैं, पांच इनके नेता थे, एक मंत्री है जिसने शपथ ली है, और उस केजरीवाल जी के हमारे लोग दिन रात काम करेंगे, जनता की सेवा करेंगे। वो मंत्री इस कार्यक्रम में है जहां कह रहा है मैं ब्रह्मा को नहीं मानता, विष्णु को नहीं मानता, शंकर को नहीं मानता, ऐसी बातें कर रहे हैं। ये इनका मॉडल है। अब इससे पता पड़ता है इन्होंने एक कॉन्सेप्ट है सरोगेट एड, जो इलेक्शन कमीशन ने रोक दिया कि आप किसी और के नाम पर नहीं एड निकाल सकते जब आप किसी पे वार कर रहे हैं।
हम्म।
इनकी ये सरोगेट टाइप ऑफ प्लानिंग हो गई है कि ये कार्यक्रम करवा रहे हैं शायद प्राइवेट लोगों से, है इन्हीं का कार्यक्रम, नहीं तो इनके पांच पांच नेता क्यों खड़े थे? मतलब एक बार बताइए इनका मंत्री क्यों गया? यही देखने के लिए कि हमारा कार्यक्रम अच्छा है जो केजरीवाल जी ने कहा है, मैं देखना चाहता हूं पूरा है। अब उनका वो निकल गया सोशल मीडिया में, पहले ये कहते थे रिकॉर्डिंग करिए आप हमारे पास भेजिए, निकल गया मीडिया में आ गया तो जवाब नहीं है।
जी।
और हर चीज में बीजेपी को गाली देंगे। अगर बीजेपी और आरएसएस मोदी जी को हटा दीजिए तो इनका मॉडल क्या है?
जी।
इनका मॉडल झूठ का मॉडल है। अच्छा मुझे बताइए, कोई ऐसा मुख्यमंत्री है देश में, एक बात, एक बात विवेक जी,
बिल्कुल, और बिल्कुल नलिन कोहली जी, और मुझे लगता है कि गुजरात की जनता इसका बेहतर जवाब दे सकती है।
सर आप ये क्या बोल रहे हैं, आप आरएसएस और मोदी जी को हटा।
तो गुजरात की जनता इसका बेहतर जवाब देगी, दे सकती है। और गुजरात चुनाव में इस मुद्दे को लेकर जनता क्या सोचती है, इसी को लेकर ईवीएम का बटन भी दबाया जाएगा और जब नतीजे सामने आएंगे तो सब कुछ पानी का दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।